तो हेलो आठवीं पास, क्या हाल है बेटा? आज हमें शुरू करना है कंस्ट्रक्शन के 11.1 का फर्स्ट क्वेश्चन शुरू, जिसमें हमें ड्रॉ करना है construct an angle of 90 degree, यानी 90 डिग्री का हमें एंगल ड्रॉ करना है at the initial point of a given ray, यानी जहाँ से रे हमारी शुरू हो रही है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैंने बना रखा ऑलरेडी, ये हमारी रे जा रही है और यहाँ से हमें एक एंगल बनाना है, कितने डिग्री का, ये हमें रखा है 90 डिग्री का, तो ये कुछ ऐसा बनेगा 90 डिग्री का एंगल, और उसके बाद हमें उसका जस्टिफिकेशन भी देना है। तो इन शॉर्ट हमें बनाना है 90 डिग्री का एंगल और लास्ट में लिखना है उसका जस्टिफिकेशन। सो ये एंगल हमें नॉर्मली जैसे हम डी से बनाते हैं वैसे नहीं बनाना है, रादर हमें बनाना है इसे कंपास से और एक सिंपल स्केल से। ओके सो यस, चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत सिंपल है। सबसे पहले तुम्हें एक रे बनानी है। सो, यहाँ पे मैंने रे बना ली, रे की लेंथ नहीं दे रखी हमें, तो रे आप कितनी भी लंबी बना सकते हो। मैंने रे बना ली अप्रॉक्सीमेटली सिक्स सेंटीमीटर्स की। फाइन। पेंसिल्स शार्प होनी चाहिए और ओवर राइटिंग नहीं करनी है, बिल्कुल भी नहीं करनी है। कंपास आप कितना भी खोल सकते हो जितना आपका मन करे इतना, या फिर इतना, कितना भी आप कंपास खोल सकते हो जितना मन कर रहा है आपको, ठीक है। एंड then इसके बाद पर रखना है जहाँ से हमने रे शुरू करी है। जरा एरो भी बना लेते हैं इसका, रे जा रही है हमारी, इधर को भाग रही है ये, तो एरो जहाँ को जा रहा है वहाँ तो नहीं, जहाँ से स्टार्ट करी है हमने रे वहाँ से बनाते हैं एक सेमी सर्कल। देखो बेटा, सेमी सर्कल बनाने के लिए कुछ इस तरह से आप आराम से बना सकते हो, ठीक है। ये मेरा एक सेमी सर्कल बन गया बिना किसी ओवरलैपिंग के। जितना कंपास खोला है ना उतना ही कंपास खोल के रखना है और यहाँ पर रख के ध्यान से इस पॉइंट पे मुझे रखना है कंपास को अपने, और यहाँ पे रखकर एक और आर्क बनानी है। कंपास टाइट होना चाहिए, ढीला हुआ तो ये की, ये जो की है ऐसे टाइट कर लेना आराम से। कंपास आपका टाइट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइट या बहुत ज़्यादा ढीला नहीं होना चाहिए। देन जो मैंने पहली रे बनाई थी ये थी मेरी 60 डिग्री की रे, यानी ये वाली रे मेरी 60 डिग्री की रे है। अब इसके बाद अगर मैं एक और 60 डिग्री की रे बना दूं यहीं से, तो ये टोटल कितना हो गया, देखो यहाँ से यहाँ तक मेरा 60 डिग्री हो गया और यहाँ से लेकर यहाँ तक 60 और हो गया। तो अगर मैं ये पूरा एंगल देखूँ तो ये मेरा 120 डिग्री का एंगल बन गया है। ओके, बट हमें 120 नहीं चाहिए, हमें चाहिए 90 डिग्रीज। अब देखो करना क्या है, तुम्हें यहाँ तुम्हें तुम्हें पता है कि भाई ये तुम्हारा पूरा 60 बन चुका है, तुम्हें 30 डिग्री का एंगल और चाहिए। तो 30 डिग्री के लिए हम क्या करेंगे, ये जो मेरा एंगल है ना इसके बीच में से एक लाइन बनाएंगे हम। तो 30 हमारा ये, 60 हमारा ये एंगल हो जाएगा और 30 हमारा यहाँ पे एक एंगल बन जाएगा। अब देखते हैं ये कैसे होगा। जितना कंपास खोला था उतना ही खोल के रखना है और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करी, यहाँ से एक आर्क लगाई मैंने और यहाँ पर कंपास रखे मैंने, यहाँ से एक और आर्क ड्रॉ करी। ओके, अब ये जो हमारी तीसरी आर्क बनी थी, इस आर्क को आपको ज्वाइन कर देना है इनिशियल पॉइंट से कुछ इस तरह से। बस हो गया काम।
ये बन गया हमारा 90 डिग्री का एंगल। सो इसके लिए अब हमें लिखना है एक तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। उससे पहले ज़रा इसकी नेमिंग कर देते हैं। तो बेटा सबसे पहले आपका इसको दे दो नाम आप ओ, ठीक है, इसको दे देते हैं लेट्स से बी, और ये ए हो जाएगा हमारा पॉइंट इसके हिसाब से। इसको आप सी नाम दे दो, इस एंगल को डी पॉइंट को, और इसको पी दे देते हैं। ओके, सो नेमिंग हमने कर ली है और स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन हमारे ये रहे सारे के सारे, जिसमें सबसे पहले हमें क्या करना है, ड्रॉ अ रे ओ ए। हमने क्या किया था, यहाँ पर एक रे बनाई थी ओ ए, जो हमारी रे थी वो बनाई थी। देन उसके बाद हमने क्या किया था, टेकिंग ओ एज सेंटर, यानी ओ को हमने सेंटर लेके बी ड्रॉ किया था, ठीक है। फिर हमने बी ड्रॉ किया और इसके बाद हमने बी को सेंटर लेके थर्ड पॉइंट में आप क्या लिखोगे, with the same centre as B and with the same radius as well. बेटा बी को ही सेंटर लेके सेम रेडियस से हमने क्या ड्रॉ किया था, उसके बाद पॉइंट सी ड्रॉ किया था, यानी आर्क हमारी सी ड्रॉ की थी। और उसके बाद सी को सेंटर लेके हमने डी ड्रॉ किया था, डी जो हमारी आर्क है ये वाली, ये ड्रॉ की थी। एंड देन हमने सी और डी दोनों को सेंटर लेके एक कॉमन दो आर्क हमने बनाई थी, एक ये वाली आर्क और एक ये वाली आर्क, जिससे हमें एक पॉइंट मिला पी बीच का, ठीक है। और फिर फाइनली आप क्या करोगे, ओपी को ज्वाइन कर दोगे। तो ये आपके सारे के सारे छह स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन जो आपको लिखने ही हैं। और इसके बाद जरा बात करते हैं यहाँ पे अब जस्टिफिकेशन की। जस्टिफिकेशन एग्जाम्स में काफी कम पूछा जाता है, बट स्टिल आना चाहिए क्योंकि कहीं ना कहीं पूछ सकते हैं तुम्हारे टीचर्स। तो सबसे पहले हमें प्रूफ क्या करना है, देखो जस्टिफिकेशन में हमें ये प्रूफ करना है कि जो मैंने पी ओ ए बनाया है बेटा, ये एक राइट एंगल प्रूफ करना है। इसको हम कहते हैं जस्टिफाई करना है, यानी समझाओ इसको, जस्टिफाई करो, प्रूव करो कैसे है, ठीक है। सो हमें टू प्रूव में आप लिखोगे, टू प्रूव में हमने लिखा, हमें क्या प्रूव करना है कि एंगल पी ओ ए जो है हमारा 90 डिग्रीज का है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं ये लिख सकता हूँ, बहुत सिंपल सा पॉइंट है कि हमें सबसे पहले इसमें कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, ओ सी को मिला लेते हैं, ठीक है। ओ सी को हम क्यों मिला रहे हैं बेटा, जब उसे ज्वाइन करोगे ना तो डॉटेड लाइन से ज्वाइन करना, ठीक है, क्योंकि हमारा जो असली कंस्ट्रक्शन है 90 डिग्री का वो आपको अलग से दिखना चाहिए टीचर को चेक करते हुए, और आपको भी ये पता होना चाहिए हमने कंस्ट्रक्ट क्या किया है। सो ये मैंने दोनों पॉइंट्स कुछ इस तरह से ज्वाइन कर दिए ओ से, ठीक है। ये स्टेप इंपॉर्टेंट है आपके जस्टिफिकेशन के लिए। अब देखो कैसे, यहाँ पे हम लिख देते हैं प्रूफ। प्रूफ क्या है इस चीज़ का, हमें ये पता है कि जो हमारा एंगल सी ओ बी है, यानी we know that angle C O B ये हमारा 60 डिग्रीज का है। देखो बेटा ये एंगल आपका 60 डिग्री का है, सी ओ बी ये एंगल 60 डिग्री का है क्योंकि पहली आर्क लगाई थी हमने, और क्योंकि ये हमारा 60 डिग्रीज का है तो हमारा एंगल सी ओ डी भी तो 60 डिग्रीज का है। ये दोनों एंगल्स हमारे 60 डिग्रीज के हैं, ठीक है, क्योंकि हमने सेम आर्क से ड्रॉ किया था। ओके, देन इसके बाद मैं ये भी लिख सकता हूं कि जो एंगल मेरा POA है, जो एंगल मेरा मेन जो एंगल है मेरा POA, ये मैं लिख सकता हूँ उसे कि angle PO equal to angle POC plus angle COA। मैंने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इस 90 डिग्री वाले एंगल को, एक तो इस एंगल में छोटे वाले और एक इस बड़े वाले एंगल में। ओके, अब यहाँ से देखो हमें COA, COA या COB भी कह लो उसे, इसको COB भी आप लिख सकते हो। हमें COB की वैल्यू पता है कितनी है मेरी। देखो बेटा इस एंगल की मेरी वैल्यू है 60 डिग्री ऑलरेडी, ठीक है, मुझे पता है। ये पेंसिल वाली मार्किंग तुम पेपर में मत करना, तुम्हें समझाने के लिए कर रहा हूँ मैं। हमें COB पता है कितना है मेरा, 60 डिग्रीज है, मुझे POC निकालना है, ठीक है। तो देखो मेरा बेटा POC हो जाएगा हाफ ऑफ एंगल DOC या COD। तो एंगल POC मेरा कितना हो गया, वन बाई टू ऑफ सिक्सटी, ये आ गया मेरा 30 डिग्रीज। ओके, इसका रीजन दोगे आप कि देखो ये जो आपका पूरा एंगल था ये 60 डिग्रीज था DOC, बट ये हाफ है, ये हाफ है। रीजन क्या होगा इसका, क्योंकि OP is bisector, OP is angle bisector of angle DO of angle DOC, क्योंकि बेटा DOC का जो आपका एंगल बाइसेक्टर है वो है OP, यानी बीच में से जा रही है OP। अब इसके बाद सेम चीज जो यहाँ पे मैंने फर्स्ट इक्वेशन से मुझे मिल रही है, putting value in equation 1, putting value in equation 1। अब आप इक्वेशन 1 में वैल्यू पुट कर दो तो आपका एंगल POA कितना आ गया, POA मेरा आ गया POC प्लस COB। तो बेटा POC कितना आया मेरा, POC मेरा आया 30 डिग्रीज प्लस COB कितना है 60 डिग्रीज। ओके, सो ये हो गया मेरा 90 degrees, hence proved. So that's it. Okay, so ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब मिलते हैं सेकंड क्वेश्चन में। सो तब तक के लिए कीप क्रैकिंग द concept.